नमस्कार दोस्तों, Shiv coaching classes YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज हम चर्चा करेंगे IUPAC नामकरण। इसके पहले भी हम एल्केन, एल्कीन और एल्काइन का IUPAC नामकरण देखा था हमने। दोस्तों, यदि आपको IUPAC नामकरण अभी यदि आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखें, तभी ये आपको समझ में आएगा दोस्तों। चलिए देखते हैं आज हम एल्किल हैलाइड का IUPAC नामकरण। तो एल्किल मतलब आपको पता होगा, जब एल्केन से एक हाइड्रोजन निकाल देते हैं तो एल्किल समूह निकलता बनता है दोस्तों। मतलब एल्केन से एक हाइड्रोजन निकालने से एल्किल समूह बनता है। और हैलाइड का मतलब हैलोजन समूह। हैलोजन समूह भी आपको याद होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। ट्रिक भी बताया था हमने, फसल बरी eight, fluorine, chlorine, bromine, iodine और एस्टाटीन। मुख्यतः चार आप याद कर लें दोस्तों, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। दोस्तों इनका IUPAC नामकरण करते समय हम फ्लोरीन को फ्लोरो, क्लोरीन को क्लोरो, ब्रोमीन को ब्रोमो और आयोडीन को आयोडो से प्रदर्शित करते हैं। फ्लोरीन को फ्लोरो, क्लोरीन को क्लोरो, ब्रोमीन को ब्रोमो और आयोडीन, आयोडीन को आयोडो से। चलिए, जब एक अपने पास एक हैलाइड समूह जुड़ा रहेगा उसे मोनो बोलेंगे, दो जुड़ा रहे तो डाई और तीन जुड़ा रहेगा तो ट्राई बोलेंगे दोस्तों। इनकी सबकी जरूरत पड़ेगी। और यदि हम इनकी क्रियात्मक समूह का पहचान बताएं तो सिंगल बॉन्ड एक्स, एक्स का मतलब होता है हैलोजन समूह। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, कुछ एग्जाम्पल के साथ हम आपको समझाएंगे। जैसे इसके पहले भी हम बता चुके हैं कि नंबरिंग कैसे की जाती है, जिधर से क्रियात्मक समूह पास पड़े। चलिए देखते हैं, यहाँ पर एक कार्बन दिख रहा है आपको, ठीक है, और आयोडीन है। एक कार्बन है मतलब क्या होता है मेथ, और एक क्या है दोस्तों आयोडीन। तो आयोडीन को क्या बोलते हैं अपन, आयोडो। क्या बोलते हैं, आयोडो। और एक कार्बन दोस्तों तो आयोडो क्या बोलते हैं, मेथेन। तो ये हो गया इसका IUPAC नामकरण आयोडोमेथेन। या दोस्तों एक कार्बन है तो इसको क्या बोल सकते हैं अपन, मेथिल, ठीक है, और आई को मेथिल आयोडाइड। इस प्रकार दूसरा देखते हैं दोस्तों, यहाँ कार्बन दिख रहे हैं आपको, तो चार कार्बन का समूह, ठीक है, और क्लोरीन जुड़ा हुआ है। तो नंबरिंग तो आपसे पता होना चाहिए, ठीक है, इसके पहले वाले वीडियो में जरूर देखें आप। तो एक नंबर पर क्लोरो जुड़ा हुआ है दोस्तों, ठीक है, वन क्लोरो हो गया। और कितने कार्बन, मेथ एथ प्रो ब्यूट, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ब्यूटेन। इस प्रकार इसका IUPAC नामकरण हो गया दोस्तों, ठीक है। यदि हम इसकी बात करें, यहाँ पर देखिए दो कार्बन है तो नंबरिंग कर लिए, नंबरिंग वही से करना जहां से क्रियात्मक समूह पास पड़े। अब देखें ब्रोमीन जुड़ा है एक नंबर पर ब्रोमीन, तो वन ब्रोमो हो गया दोस्तों, ठीक है। और कितने कार्बन, तो मेथ एथ, तो एथ से क्या होता है दोस्तों, एथेन। इस प्रकार आप IUPAC नामकरण कर सकते हैं दोस्तों।
अब देखें, यदि कहीं मध्य भाग में जुड़ा हो तो नंबरिंग कहाँ से करना, जिधर से पास पड़े दोस्तों तो नंबरिंग कर दिए। आप देखें दो पास पड़ता है, इधर से यदि नंबरिंग करते हो तो तीन नंबर पे आता, इसलिए दो नंबर पे क्लोरो जुड़ा हुआ है दोस्तों। और, और कितने कार्बन, तो चार कार्बन, मेथ एथ प्रो ब्यूट, तो दोस्तों हो जाएगा ब्यूटेन। ठीक है, इस प्रकार से IUPAC नामकरण आप करें दोस्तों। अब चलिए देखते हैं अपन ऐसे कुछ हाइड्रोकार्बन यौगिक जिनके साथ दो एल्किल समूह जुड़े रहे, सॉरी दो हैलोजन समूह जुड़े रहे। जैसे यहाँ पर दो हैलोजन समूह जुड़े हुए हैं ब्रोमीन, ठीक है, तो नंबरिंग करेंगे तो आप कहीं से भी कर सकते हैं, एक और दो, चाहे ऊपर से चाहे नीचे से। दोस्तों एक नंबर पर जुड़ा हुआ है और दो नंबर पर जुड़ा हुआ है, दो जुड़े हैं तो अपन क्या बोलेंगे, डाई, और क्या जुड़े हैं, ब्रोमो तो ब्रोमो, और दो कार्बन है तो मेथ एथ, तो एथ से क्या होता है दोस्तों, एथेन। इस प्रकार से इसका IUPAC नामकरण हो गया। नीचे की देखे बात करें दोस्तों, यहाँ पर एक और दो नंबरिंग कर लिए क्योंकि नीचे से क्रियात्मक समूह जुड़ा हुआ है, ठीक है, और एक नंबर पर दो जुड़े, एक एक, दो ब्रोमीन है तो डाई, ठीक है, ब्रोमो से तो ब्रोमो हो गया दोस्तों, मेथ एथ तो एथ से क्या हो जाएगा, एथेन। इस प्रकार से हम IUPAC नामकरण कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखते हैं कुछ ऐसे जिनमें कुछ एल्किल समूह भी जुड़े हों और उसके साथ भी कुछ ना कुछ हैलोजन समूह जुड़ा हुआ। तो देखिए दोस्तों, इधर से अपन बात करें तो दो नंबर पे, इधर से भी दो नंबर पर, इधर हैलोजन समूह पास पड़ता है तो इधर से अपन एक दो तीन चार और पांच। अब देखना दोस्तों, दो हैलोजन समूह Cl जुड़ा हुआ है और एक एल्किल समूह, तो एल्किल का शुरुआत ए से होता है, तो पहले एल्किल समूह है और एल्किल में से पहले क्या जुड़ा हुआ है, मेथिल, तो एम आता है और क्लोरो सी आता है, तो पहले क्या आता है दोस्तों, सी और एम बाद में, इसलिए सी को पहले लिखेंगे। तो दो नंबर पे, तीन नंबर पे दो क्लोरो जुड़े तो डाई, ठीक है, और Cl का क्लोरो, ठीक है, चार नंबर पर क्या है, मेथिल, फोर मेथिल हो गया, और कितने कार्बन, पांच, तो पांच कार्बन का क्या होता है दोस्तों, पेंटेन। इस प्रकार से आप इसका IUPAC नामकरण कर सकते हैं दोस्तों। अब कुछ ऐसे यौगिक देखेंगे जिनमें दो एल्किल समूह, सॉरी दो हैलोजन समूह तो जुड़े रहेंगे लेकिन अलग-अलग जुड़े रहेंगे। जैसे यहाँ पर ब्रोमीन और क्लोरीन जुड़ा हुआ है, नंबरिंग जहां से पास पड़ेगा आप कर सकते हैं, नंबरिंग कर लिए आप, ठीक है। अब देखते हैं ब्रोमीन को बी से और क्लोरीन को सी से, कहने का मतलब बी पहले आता है अल्फाबेट में, सी बाद में, इसलिए पहले अपन ब्रोमो लिखेंगे। तो तीन नंबर पर ब्रोमो, ठीक है, और दो नंबर पर क्या जुड़ा हुआ है, क्लोरो, कितने कार्बन, पांच, तो पांच कार्बन को क्या बोलते हैं दोस्तों, पेंटीन, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कुछ ऐसे एग्जाम्पल जिसमें तीन हेल, हेलो, सॉरी, तीन हैलोजन समूह जुड़े रहते हैं। जैसे तीन हैलोजन मतलब तीन क्लोरीन जुड़ी हुई है, तीन आयोडीन, ठीक है, और यहाँ पर चार, यहाँ तो टेट्रा हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं।
तो यहाँ पर एक है नंबरिंग, तो आप कैसे करेंगे, तीन है तो क्या हो जाएगा ट्राई, ठीक है, क्लोरीन है तो क्लोरो, ठीक है, और कितने कार्बन है दोस्तों, एक कार्बन, तो क्या बोलते हैं एक कार्बन को, मेथेन, ट्राइक्लोरोमेथेन। यदि इसकी बात करें दोस्तों तो क्या हो जाएगा, ट्राई तीन, ठीक है, आयोडीन तो आयोडो, ठीक है, और एक कार्बन तो मेथेन, ट्राई आयोडो मेथेन। दोस्तों इतना ध्यान रखें कि हमेशा यदि एक कार्बन है तो मोनो, दो कार्बन हो तो डाई और तीन कार्बन हो तो ट्राई। इसी तरह से कोई भी चाहे समूह क्रियात्मक समूह जुड़ा हो, जैसे यहाँ पर हैलोजन क्रियात्मक समूह जुड़े हुए हैं तो यहाँ पर एक हैलोजन तो मोनो, दो तो डाई और तीन हो तो ट्राई, चार हो तो टेट्रा। जैसे इसी की बात करें तो इसमें कितना है, टेट्रा, टेट्रा, ठीक है, और क्लोरो, ठीक है, और कितने कार्बन, एक तो मेथेन, ठीक है। इनका सामान्य नाम दोस्तों इसको क्लोरोफॉर्म कहते हैं, ये आयोडोफॉर्म और ये कार्बन टेट्राक्लोराइड, इसका सामान्य नाम आप याद कर लें। अब चलिए देखते हैं कुछ ऐसे जिनमें सेम जुड़ा हो तथा अलग-अलग कार्बन से जुड़े हो। तो नंबरिंग करेंगे, नंबरिंग आपसे बनना चाहिए दोस्तों, नंबरिंग बनेगा तभी IUPAC नामकरण बनेगा। अब दो नंबर पे, तीन नंबर पे, चार नंबर पे जुड़े हुए हैं और तीन जुड़े हुए तो ट्राई, क्लोरीन जुड़े हो तो क्लोरो, ठीक है, और हेक्स मतलब छह कार्बन तो हेक्सेन। इस तरह से इसका IUPAC नामकरण आप दे सकते हैं। अब यदि नीचे की बात करें, नंबरिंग करें दोस्तों, तो नंबरिंग कहीं से पा, पास पड़ेगा, आप कहीं से भी कर सकते हैं, दोनों जगह से समान पड़ता है। अब देखिए बी पहले आता है और क्लोरीन बाद में आता है, तो नामकरण करते समय ब्रोमो पहले, तो दो नंबर पे, चार नंबर पे कितने ब्रोमो जुड़े हुए हैं तो डाई ब्रोमो, कितने ब्रोमो तो डाई ब्रोमो, और तीन नंबर पे क्लोरो तो थ्री क्लोरो, और कितने कार्बन पांच तो पेंटीन। इस प्रकार दोस्तों हम आज हैलोजन समूह से जुड़े हुए कार्बनिक यौगिक का IUPAC नामकरण आज देखा हमने, और इसी तरह से IUPAC नामकरण की श्रृंखला।